सो, बिल्कुल सही थंबनेल आपने देखा है, जो वीडियो का थंबनेल आपने जो अभी देखा बिल्कुल सही है। पैसे को Save नहीं, राइट, पैसों को Save नहीं, Invest करना सीखो। थोड़ा अजीब सा लगेगा कि यार सर पहले वीडियो में समझाते थे कि पैसे को Save करना चाहिए। यस, Save करना चाहिए, लेकिन as per the current scenario, जो करंट सिनेरियो है, जो इन करंट इन्फ्लेशन रेट है ना, मैं तो एडवाइस करूंगा कि पैसे को Save नहीं, आपको ना पैसे को Invest करना सीखना चाहिए। और मेरी लगातार कोशिश ये है my dear friends कि आप ना पैसे को हमेशा इन्वेस्ट मतलब पैसे को डबल करना सीखो। सम investment टिप्स है जो मैं आपको इस वीडियो के अंत तक देने वाला हूं। बाकी जो मेरे चैनल में नए आए हैं ना, प्लीज़ जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, सो that आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहे, क्योंकि आप स्टॉक्स एवं investment के जरिए, नए नए जरिए और पैसे को डबल करने का किस तरह तरीका होता है मैं आपको बताता रहूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट हम इस पे आते हैं कि Invest करना सीखने में सबसे हमें क्या पहले फॉलो किया जाता था और आज हमें क्या करना चाहिए। तो वीडियो बने रहना बहुत ध्यान से। देखो, सबसे पुराना तरीका, सबसे पुराना तरीका क्या रहता था, जो हमारे घर के बुजुर्ग कहते थे, बहुत पहले लोग करते थे सेविंग, मतलब यार बैंक में पैसे रहने देते थे, बैंक में अमाउंट जो भी है उसको रहने देते थे और वो नहीं चाहते थे कि उस पैसे को हम कहीं Invest करें, कहीं पैसे डालें। लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा कि जो उसमें पैसे अकाउंट में रहते थे वो इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन रेट आपका आज का जो इन्फ्लेशन रेट है, मतलब महंगाई दर है ना my dear friends, ये लगभग छः से सात परसेंट या आठ परसेंट तक पहुंच गया है। तो बेसिकली देखा जाए तो जो सेविंग में पैसा रहता है, समझ लो कि हमारा पैसा निगेटिव में जा रहा है। ठीक है, बिल्कुल सही बोला आपने, निगेटिव में जा रहा है। अब दूसरा तरीका ये रहता है my dear friend, दूसरा तरीका ये है कि लोग सोचते हैं कि चलो ठीक है, अगर हमारे पास कुछ investment, हमारे पास कुछ पैसे रखे हुए हैं सेविंग में, चलो एक, एक काम करते हैं, आ, उसको ना हम FD करवा लेते हैं, मतलब फिक्स डिपॉजिट करवा लेते हैं, राइट। तो फिक्स डिपॉजिट पर अगर आप करवाओगे ना, तो अगर आप इन्फ्लेशन रेट देखोगे, इन्फ्लेशन रेट को देखते हुए ना आपको ना चार से पाँच परसेंट ही मिलेगा। मतलब अगर आपने वन लाख रुपीज़ डाला है FD के लिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार या पाँच हज़ार रुपये सालाना मिल सकता है। इससे ज़्यादा उम्मीद आप मत करना, ठीक है ना, क्योंकि इससे ज़्यादा बैंक बिल्कुल नहीं दे सकता आपको। बहुत ही कम, मिनी बहुत ही कम बैंक है जो देंगे ज़्यादा से ज़्यादा five to six, five to five point six percent. इससे ज़्यादा आप उम्मीद बिल्कुल मत करना, क्योंकि कोई नहीं दे सकता, ठीक है ना। अब तीसरा आ जाता है, कुछ लोग गोल्ड पे Invest करते हैं। गोल्ड पे Invest कैसे करेंगे? चलो हमने गोल्ड पे, हमने गोल्ड खरीद लिया, ठीक है ना। अब गोल्ड को अगर गोल्ड पे Invest करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें कितना मिल सकता है, सिक्स टू सेवन परसेंट हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन यार गोल्ड पे Invest करने के लिए थोड़ा सा आपको ज़्यादा पैसा चाहिए, ठीक है ना। मैं क्योंकि मैं आज की जो वीडियो में भी आपको बताऊंगा कि आपके पैसे डबल कब होंगे जब आपके पास कम से कम अमाउंट रहेंगे, मतलब कम से कम अमाउंट आपके पास रहेंगे ना तो भी आप पैसे डबल कर सकते हो। तो जो मैं तीसरा पॉइंट जो बात कर रहा था ना गोल्ड पे, तो गोल्ड पे क्या रहेगा, six to seven percent, maximum eight percent मिल सकता है। इससे ज़्यादा आपको रिटर्न बहुत ही कम मिलता है, नहीं मिलता, ठीक है। अगर देखा जाए सिनेरियो, कंपेयर करते हैं इन्फ्लेशन रेट को देखते हुए, महंगाई दर के साथ मैं कंपेयर कर रहा हूँ लगातार, तो इस, इस चीज़ को ध्यान से समझते जाना, ठीक है ना। तो चलो, तो अपन हम ये समझे कि यार FD का तरीका है, गोल्ड का भी तरीका है, लेकिन सिक्स टू सेवन परसेंट हो सकता है, इससे ज़्यादा उम्मीद बहुत मुश्किल होता है मिलना। चलो अब यार चौथी जो बात करते हैं ना, बहुत ही बेस्ट investment कहा जाता है, बहुत ही अच्छी investment कहा जाता है। मैं आपको बताऊं, एक सर्वे में बताया गया है कि 80% लोग, 80% लोग ना इस चीज़ पे इन्वेस्ट कर, करते हैं जो कहते हैं प्लॉट पे, मतलब ज़मीन कहीं खरीद लिया। लेकिन my dear friends, ठीक है, रिटर्न बहुत अच्छा है, nine, nine to ten percent, कभी कभी तो इलेवन टू ट्वेल्व परसेंट भी रिटर्न चला जाता है। लेकिन मैं आपको बताऊं, इसके लिए ना आपको ना अमाउंट, बहुत ज़्यादा अमाउंट की जरूरत पड़ी। You will, you need a lot of money for that. You, if you want to buy the plot और समथिंग लैंड ना, you need a lot of money to buy. लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये ऐसा वीडियो है ना, इसमें आपको ना ज़्यादा अमाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। इस वीडियो के माध्यम से जो investment है तो बहुत ही कम investment कर सकते हो। तो प्लॉट भी ऐसा रहता है ना कि अगर आप उस पर इन्वेस्ट करना चाहो तो आपको ज़्यादा अमाउंट ज़रूरत पड़ेगी। और यार ये तो अच्छा है कि अगर स्पेसिफिक कोई अच्छी एरिया है आपके लोकेशन पे या कोई भी ऐसी जगह है जहाँ पास एक ग्रोथ हो रही है, वहाँ पास आप ले सकते हो। लेकिन for that you have to wait till three to four years, five years, आपको 3 से 4 साल या 5 साल तक आपको वेट करना पड़ेगा फॉर that plot. क्योंकि और यार नॉर्मली ये it's a part of investment, उसको investment कहा जाता है। लेकिन मैं आपको बता रहा ना, इसमें आपको बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ती है। You, you have to require at least eight to ten lakh, आपको 8 से 10 लाख चाहिए तब आप जाके अब इन्वेस्ट कर सकते हो यार। और इतना तो किसी के पास रहता नहीं है कि हम उस पर इन्वेस्ट करें, राइट। तो यार मेरे ख्याल से थोड़ा सा कहा जाए तो यस, बहुत लोग जिनके पास अमाउंट है, पैसा है, यस उनके लिए बहुत अच्छी investment है। लेकिन जिनके पास नहीं है, ठीक है, बिल्कुल धीरे से स्टार्ट, मतलब शुरुआत से investment करना चाह रहे हैं, जिनके पास नहीं है तो उनके पास ये ऑप्शन नहीं हो सकता my dear friend. क्योंकि ये जितने तरीके हैं ना, ये सारे तरीका है investment करने का, ठीक है, जो आपको मैं शुरू से बता रहा हूँ, ठीक है ना। लेकिन अब जो मैं पांचवीं की बात कर रहा हूँ, ये मैं जो जो पांचवें पॉइंट पे मैं आ रहा हूँ, it's called the mutual fund. जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही देखा, it's called mutual fund. Already मैंने बहुत सारे वीडियोस बना लिया है mutual fund में, आप देख सकते हैं। आप कोई वीडियो जाके इसमें देख सकते हैं कि mutual fund में हम इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं। फिर से बताना चाहूँगा mutual fund kya hai। Mutual fund मतलब क्या होता है? आपसी, मतलब आपस में फंड। देखो आपसी मतलब होता है कि हर mutual fund, जितनी भी एसेट्स मैनेजमेंट कंपनियां होती हैं, चाहे एच डी एफ सी ले लो, चाहे कोटक ले लो, एक्सिस ले लो, कोई भी कंपनियां, हर कंपनियों का अच्छा एक मैनेजर होता है, फंड मैनेजर होता है। तो आप कोई भी पैसा जब इन्वेस्ट करते हो ना, इसमें पैसे डालते हो, मैं बताऊंगा कैसे उसको इन्वेस्ट करना है। आप कोई पैसा डालते हो ना, जो मैनेजर होता है ना, जो उस कंपनियों के बीच मैनेजर होता है ना, वो पैसे को, इसको बोलते हैं फंड मैनेजर। तो क्या करता है, उन पैसों को वो बहुत अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करता है चारों तरफ। अगर आपने हज़ार रुपये डाल दिया, दो सौ रुपये कहीं और डालेगा वो, दो सौ कहीं और डालेगा, दो सौ कहीं और डालेगा, टू हंड्रेड कहीं और, टू हंड्रेड कहीं और, मतलब आपके पैसे ना, देखा जाए तो आपके पैसे हर सारे बास्केट में आपके पैसे हैं। तो ओवरऑल ना कभी भी माइनस में होने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर होते हैं, क्योंकि वो खुद नहीं चाहेगा कि उसका घाटा हो यार। क्योंकि जब बहुत सारे पैसे इकट्ठे हो जाते हैं, तो सपोज आपने अगर एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया है उसमें, ठीक है ना, तो आपका जितना शेयर है आपको परसेंटेज अकॉर्डिंग आपको मिल जाता है। लेकिन देखा जाए कि जो ऐसे भी रहते हैं कि यार जिनको अमाउंट बहुत कम है उनको कम मिलता है, जिनका अमाउंट ज़्यादा उनको ज़्यादा मिलता है, लेकिन कभी घाटा नहीं होता। तो mutual fund सबसे बेस्ट investment मानी जाती है। जो आज का दौर है, पिच ये आज का दौर मैं आपको बताऊं, mutual fund सबसे बेस्ट investment मानी जाती है। मैंने आपको दिखाया है कि आप फ़ोन पे से कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो, आप स्टॉक से कैसे इन्वेस्ट कर सकते हो mutual fund में। आप ये वीडियो जरूर देख लेना, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दी है। तो सबसे क्योंकि क्योंकि क्या होता है, इस investment से ना कम से कम chances my dear friend seventeen to twenty percent आपको ईयरली मिल जाता है। अब देखो कंपेयर कर लो यहाँ से यहाँ का, सॉरी FD का इसे कंपेयर करो। अगर आप एक लाख रुपए डिपॉजिट करते हो तो एक लाख चार हज़ार हो जाता है, लेकिन अगर आपका एक लाख रुपए डिपॉजिट होता है तो it may come around one lakh seventeen thousand twenty thousand extra, ठीक है। तो this is the power of mutual fund, क्योंकि यहाँ पास आप ना, और mutual fund में सबसे अच्छा बेस्ट करने का रहता है यार, प्लान कर लो ना S I P. S I P क्या होती है? एस I P मतलब systematic systematic investment plan. Systematic मतलब एक तरीके से हर महीने की जैसे दो तारीख को मेरे अकाउंट से 500 कटेगा, 1000 कटेगा। जो लोग छोटी मोटी जॉब कर रहे हैं, जो लोग जॉब नहीं कर रहे हैं, तो मैंने बताया है फ़ोन पे में आप फ़ोन पे एप्लीकेशन से कैसे आप, आप इन mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि उसमें वन टाइम रहता है। जैसे मान लो एग्जांपल ले रहा हूं मैं, जैसे ये क्या चल रहा है, ये चल रहा है अपना नवंबर, ठीक है। नवंबर में क्या हुआ, आपने आपको पाँच तारीख को पैसे मिले, आपने पाँच तारीख को पैसे 500 उसमें डाल दिए, ठीक है। अब यार पूरे महीने आपको नहीं मिले, अगले महीने के आपको दस तारीख को पैसे मिले, चलो दस तारीख को हमने डाल दिया। लेकिन क्या हो जाएगा, एक सिस्टमेटिक एक प्लान हो जाएगा कि हर महीने मेरे अकाउंट से पैसे कट रहे हैं। अब आपको नहीं पता पता चलेगा धीरे धीरे करते हुए कि आने वाले, मतलब आने वाले तीन से चार सालों में वो पैसे कैसे मल्टीप्लाई होते हैं, क्योंकि वहाँ ना दो का चार होता है, चार का आठ होता है और आठ का सोलह होता है। ये चीज़ को ध्यान रखना, this is the power of compounding, जो बहुत ही आगे जाके आपको बहुत ही प्रॉफिटेबल इनकम दे सकती है। तो ये बहुत ही छोटी इनकम नहीं है, power of Compounding बहुत ही समझ लो कि एक प्रकार का ना मैजिक है यार, एक अजूबा है power of Compounding. तो इसको आप ट्राई करो, ज़रूर करो, क्योंकि मेरा मकसद है ना कि यार आप लोग के पास पैसे तो आए, पैसे आने के साथ साथ उस पैसे को सही ठिकाने में भी होना चाहिए my dear friend, क्योंकि अगर वो पैसे आपके पास ऐसे ही रह गए ना तो खर्च हो जाएंगे। बेटर है कुछ एंजॉय करो, लेकिन कुछ पैसों को आप सही तरीके से इन्वेस्ट करो, ठीक है। तो this is the thing जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। तो mutual fund इसको इनडायरेक्ट शेयर मार्केट भी कहते हैं। जैसे आप शेयर मार्केट में पैसा डालना चाह रहे हो तो इनडायरेक्ट इसको शेयर मार्केट, क्योंकि यहाँ पास आपका पैसा पूरी तरह सेफ रहता है, राइट। Mutual fund में आपका पैसा पूरी तरह सेफ रहता है, जिसमें रिटर्न, रिटर्न आज आपको जो रिटर्न इनकम रहती है लगभग सत्रह से बीस परसेंट हो जाती है इनकम, ठीक है ना। लॉन्ग टर्म में यार, लॉन्ग टर्म में तो मैंने एक वीडियो बनाया था कि ट्वेंटी ईयर्स में कैसे करोड़पति बने, आप वो वीडियो देख सकते हो, क्योंकि power of Compounding में आपको पता नहीं चलेगा और इनकम कितनी तेज़ी से आपकी बढ़ती है, ठीक है ना। चलो, तो ये mutual fund की ताकत हो गई। जो लास्ट हो गया ये आपको बताना चाहूँगा शेयर मार्केट। यस, ये ऐसा है ना, कहते हैं यार शेयर मार्केट ऐसा कुआं है कि जिसमें लाखों लोगों के प्यास बुझ सकती है। बिल्कुल सही है, आपने वो डायलॉग सुना होगा नाइनटीन नाइन्टी स्कैम स्टोरी में हर्षद मेहता वन। यस, बिल्कुल सही बात है। लेकिन यार यहाँ पास आपको बहुत ही प्लानिंग से आपको इन्वेस्ट करना होगा।
अब स्टॉक्स में मैंने दिखाया है कि मैंने अपना शेयर पहले कैसे खरीदा, वो आप देख सकते हो वीडियो, क्योंकि आपके पास प्लानिंग होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा शेयर मैं बाई करूँ, ठीक है। क्योंकि आने वाले वीडियोस में आपको बताऊंगा कि यार कौन सा हम, हमें कैसा पता चलेगा कौन सा शेयर आगे बढ़ेगा, आने वाले वीडियोस वो भी आपको मिलेगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल धीरे धीरे जाऊँ और आपका बिल्कुल आपका प्यार तो बहुत इंपॉर्टेंट है my dear, आपका प्यार ज़रूर चाहिए, क्योंकि आपके प्यार के बिना ना बिल्कुल मैं बिल्कुल मूव नहीं कर पाऊँगा। तो यस, आप ज़रूर मोटिवेट करते रहो वीडियोस को, अगर अच्छी लगे लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब चैनल जरूर कर लेना, सो that क्योंकि आपका एक छोटा सा लाइक ना मुझे बहुत मोटिवेशन देता है कि मैं और अच्छे से काम करूँ। यस, कहीं कमियाँ होती हैं ज़रूर आप मेंशन कर सकते हो कि सर ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ है शेयर मार्केट के बारे में, ऐसा है कि मैं आने वाले वीडियोस में आपको दिखाऊंगा कि पहला शेयर अपन ने कैसे खरीदते हैं, डिटेल में बताऊंगा, और साथ ही साथ ना हमें कैसा पता चलेगा कि यार ये शेयर आगे बढ़ने वाला है, क्योंकि हमें वही शेयर खरीदते हैं ना जो आगे जाके डबल करे, ट्रिपल करे, हमारा पैसे को डबल करता जाए। तो ये लास्ट वाला ऑप्शन है जिसमें यार करने के लिए ना थोड़ा सा आपको नॉलेज चाहिए। यस, बाकी मैं हूँ नॉलेज देने के लिए, क्योंकि मैं जितना सीखूंगा ना मैं आपको उतना सिखाऊंगा भी। तो this is all about the investment, क्योंकि सेविंग तो हम करते आ रहे हैं, अपने पापा मम्मी से सबसे सीखते आ रहे हैं कि सेविंग किस तरह होती है, बेटा पैसे बचाए करो। लेकिन जो आज की जनरेशन है यार ना, आप लोग की जनरेशन, आप लोग की जनरेशन हमेशा चाहती है कि पैसे को डबल करना सीखो। तो this is the best video जो आप रिफर कर सकते हो, क्योंकि इसमें तीन चार ऑप्शन ऐसे हैं ना जो अप्लाई करके आप कर सकते हो और अपने पैसे को डबल कर सकते हो। तो that's it जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो अपना प्यार देने के लिए प्लीज़ जल्दी से एक लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी जिन्होंने आप स्टॉक्स में अभी तक अकाउंट नहीं बनाया है ना, लिंक मैंने नीचे डाल दी है, जल्दी जल्दी से अकाउंट बना लो, क्योंकि इनके ऑफर भी चलते आ रहे हैं। अभी चल रहा है सिक्सटीन हंड्रेड मिल रहा है, टू थाउजेंड मिलेगा, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिलेगा, ठीक है ना। बाकी और कुछ वीडियो की डिमांड हो ना तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना कि सर मुझे इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। तो this is your friend Sandeep signing off. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए and keep your motivated. Bye bye, take care.